नमस्कार, हम लोग दासबोध देख रहे हैं, समास आठवां, दशक सातवां ही चल रहा है अभी भी। श्रवण निरूपण। हमने जब नवविधा भक्ति देखी थी तब श्रवण के बारे में हमने सुना था। यहाँ पे अभी वो और गहराई तक लेके जा रहे हैं। श्रवण, श्रवण, मनन और निधिध्यास। श्रवण सुनने के बाद, सदगुरु से सुनने के बाद तत्वमसि, हम लोग अयम आत्मा जानते हैं, वो निधिध्यास रहता है हमारे मन में रहता है। हम सोचते हैं, विचार करते हैं अपने ज़िंदगी में कैसे वो उपयोग में लाना चाहिए, हम लोग जब सोचते हैं। और उसका फिर अंतिम पड़ाव क्या रहता है, हम योगी भक्त बन जाते हैं, भगवान से एकरूप हो जाते हैं। कभी-कभी श्रवण करते समय ही जैसे अर्जुन श्री कृष्ण से एकरूप हो गया था, वैसे भी हो सकता है। तो इतनी गहराई गहराई तक सोच के अभी समर्थ बता रहे हैं कि साधना कैसे करनी चाहिए, कैसे आत्मज्ञान मिलाना चाहिए, कैसे हमारे आ, जीवन में उस उसका हर रोज, हर समय, हर घड़ी कैसे कर्म ही पूजा करनी चाहिए, सारी चीज़ें बता रहे हैं। ठीक है। श्रीराम ऐका परमार्थाचे साधन जेणे होय समाधान ते तू जाणगा श्रवण निश्चय से। कि परमार्थ का पहला साधन क्या है जिसके जिससे आप समाधान हो सकेंगे, भगवान से एकरूप हो सकेंगे, तो वो श्रवण रहता है। श्रवण केवल कानों से सुनने वाला नहीं रहता, जैसे श्रुति स्मृति, स्मृति यानी बुद्धि में रखने का, श्रुति यानी कान से सुनने का, वैसे यानी अर्थ उसका वो होता है। तो हम आंखों से भी सुन सकते हैं, कानों से भी सुन सकते हैं, बुद्धि से भी सुन सकते हैं। पूरा कंसंट्रेशन बॉडी, मन और बुद्धि का पूरा कर दिया तो वो उसको जो कहते हैं उसको श्रवण कहते हैं। और ये निश्चितता से जानिए कि ये भी एक संपूर्ण साधना हो सकती है, जैसे अर्जुन की हुई थी। श्रवणे आतुड़े भक्ति, श्रवणे उद्भय विरक्ति, श्रवणे टूटे आसक्ति विषयांची। श्रवण के कारण भक्ति, हम भक्तिमय हो जाते हैं, हमारे में विरक्ति आ जाती है और आसक्ति जो रहती है बुराई की, विषयों की, वो छूट जाती है। जब हम लोग अच्छी चीज़ें सुनते रहते हैं तब हमें ध्यान में नहीं आता कि हमें रसगुल्ला खाना है, आइसक्रीम खाना है या माता जी ने बनाया हुआ हो कुछ भी एक आधा पदार्थ खाना चाहिए। हम लोग एक तान से जब सुनते हैं, एक तान, पूरी एक तान तक, ठीक है। तो ऐसा श्रवण असली में जो श्रवण करते हैं, जब जैसे अर्जुन ने श्री कृष्ण का सुना था, वैसा हो सकता है। श्रवणे घड़े चित्त शुद्धि, श्रवण से चित्त शुद्धि होती है। श्रवणे है दृढ़ बुद्धि, बुद्धि दृढ़ हो जाती है परमात्मा के प्रति। श्रवणे टूटे उपाधि अभिमानाची, जो अपना अभिमान रहता है, देह बुद्धि जो रहती है वो टूट जाती है और उससे अपनी सारी जो उपाधियाँ रहती है, उपाधि यानी कि मैं ऐसा हूँ, मैं वैसा हूँ, और जो फिर हमारा जिससे घात हो सके उसे उपाधि कहते हैं। वैसे आप देखिए, ज्ञान लेना उपाधि नहीं है, पैसा कमाना अच्छे तरीके से वो उपाधि नहीं है, अच्छे तरीके से ज्ञान लेना वो उपाधि नहीं है। लेकिन जब उसके पीछे लग गया कि ये ऐसा है वो ऐसा है वगैरह वगैरह, वो उपाधि हो जाती है। वैसे तो हर व्यक्ति को किसी नाम से पूछ बुलाते वो भी एक उपाधि होती है, ठीक है। तो इसके परे जाने का, पहले अच्छे मार्ग पे रहने का, फिर उसके परे जाने का, ठीक है। श्रवणे निश्चय घड़े, श्रवणे ममता मोड़े, श्रवणे अंतरी जड़े समाधान। श्रवण से निश्चितता आती है कि मैं परमात्मा से एकरूप हूँ। ममता टूट जाती है। ममता यानी वो माता का जो अगर बच्चे के प्रति ममता नहीं रही तो फिर वो उसका संगोपन नहीं कर सके, लेकिन जो जो ममता रहती है वो भी हमारी अगर पूजा हो गई कि ये मेरी प्यारी बच्ची देवी है, उसकी मैं या मेरा बच्चा वो भगवान श्री कृष्ण जैसा है, फिर उसके हम लोग जो अगर आ, उसकी सेवा करते हैं तब वो ममता नहीं रहती है। श्रवणे अंतरिक जड़े समाधान, श्रवण से अपने अंतर में समाधान आ जाता है। समाधान यानी भगवान को समर्पित हो जाना और एकरूप हो जाना, उसको समाधान कहते हैं। एक रसगुल्ला खा के समाधान हो, उसको समाधान हो तो कुछ क्षण के लिए रहता है। अच्छा वो भी है, फिर आप रसगुल्ला नहीं खाते क्या <laughs> कोई लोग रहते हो तो उसमें नहीं पड़ने का कि कितना खाना क्या करना, हर चीज़ की मर्यादा समझनी चाहिए। फिर वो हमें, क्योंकि वो आपको पता है ना, बार बार कहते कि दो प्रतिशत बुद्धि से सारा जीवन चल सकता है, अट्ठानवे प्रतिशत भगवान के पास रखिए, ठीक है, समाधान मिलता है। फिर श्रवणे आशंका फिटे, श्रवणे संशय टूटे, श्रवण होता पालटे पूर्व गुण आपुला, कि पूरी आशंका निकल जाती है, पूरा संशय जो रहता है, हमारा संशयित मन रहता है कि ऐसा है कि नहीं है, तो वो पूरा निकल जाता है। श्रवण होता पालटे पूर्व गुण आपला, श्रवण से हमारा जो आचरण रहता है वो भगवान के प्रति दिन ब दिन और समर्पित होने जाता है, होते जाता है और अपने गुण अच्छे हो जाते हैं, हमारे दुर्गुण निकल जाते हैं और सद्गुण पे आ जाते हैं हम लोग। श्रवणे आवरे मन, श्रवणे घड़े समाधान, श्रवणे टूटे बंधन देह बुद्धि से। श्रवण से मन अपना अपने कब्जे में रहता है, श्रवण से समाधान मिलता है, श्रवण से टूटे सारे जो बंधन रहते हैं, गलत संग भी टूटता है और देह बुद्धि का जो गलत संग रहता है वो भी टूट जाता है। गारंटी दी है देखो समर्थ ने। श्रवणे मीपणा जाए, श्रवण से अहम भावता जो रहती है कि मैं ऐसा हूँ फिर मैं ऐसा हूँ, ये देख ज़्यादा आवाज़ नहीं करना, वो जो रहता है कि नहीं, वो वो अहंता निकल जाती है। श्रवणे धोखा न ये, श्रवणे नाना अपाय भस्म होती। श्रवण से कम धोखे भी होते हैं। श्रवण से नाना जो अपाय जो रहते हैं, उपाय यानी अच्छा जो होता है, उपाय यानी जैसे अगर कुछ हमें एक आधा जैसे यहाँ पे कुछ लग गया तो उसको हमने हल्दी लगा दी तो उसका उपाय हो गया। अपाय यानी हल्दी <laughs> वो लगने के बाद गड़बड़ करना, उसको अपाय कहते हैं। भस्म होती ये सारी गलत चीज़ें अपनी, अपने मार्ग में, परमार्थ मार्ग में आने वाली वो सब भस्म हो जाती है। श्रवण हुए कार्य सिद्धि, कौन सा कार्य? भगवत कार्य सिद्ध हो जाता है श्रवण से। कौन सा कार्य? हमें अंदर में भगवान से एक रूप होने का है, ठीक है। श्रवणे लागे समाधि, श्रवणे घड़े सर्वसिद्धि समाधाना से। श्रवण से कई बार लोगों को समाधि भी लगती है। जैसे अपना ही नामस्मरण सुनते हुए, अपने ही ध्यान में रहते हुए भगवान शिव समाधि में चले जाते हैं। और श्रवण से समाधि में जाने वाले बहुत लोग देखे होंगे अपने। श्रवण घड़े सर्वसिद्धि समाधान की सिद्धि क्या है? जो हमारी मनोकामना पूरी करते वो सिद्धि नहीं है। भगवान से एकरूप होना उसको सिद्धता कहते हैं। और समाधान है क्या? भगवान से एकरूप होना उसी को समाधान कहते हैं। सत्संग और श्रवण तेणे कळे निरूपण, श्रवणे हुए आपण तदाकार। सत्संग भी है, श्रवण भी है और निरूपण भी अपने सदगुरु का, अच्छे साधु का चल रहा है, तो हम लोग तदाकार हो जाते हैं। तत् आकार, तत् यानी क्या? तत् वमसी यानी भगवान से तत् आकार, निर्गुण निराकार बन जाते हैं हम। देखिए भगवान से एक रूप हो जाते हैं, सीधा सीधा कह रहे हैं। श्रवणे प्रबोध वाढे, श्रवणे प्रज्ञा चढे, श्रवणे विषयांचे ओढे तुटून जाते। अपना प्रबोध, प्रबुद्ध मार्ग अपना खिल जाता है। अपनी प्रज्ञा भी, प्रज्ञा नहीं बुद्धि एकदम प्रज्ञावंत हो जाती है, भगवान से एकरूप हो जाती है। और विषय जो है, विषय वासना जो होती है वो टूट जाती है अपने मन से। इसका मतलब क्या है कि हर रोज का खाना पीना जो आवश्यक रहता है वो करने, अनावश्यक चीजें वो टूट जाती है, ठीक है। श्रवणे विचार कळे, श्रवणे ज्ञान है प्रबळे, श्रवणे वस्तु निवळे साधकासे। श्रवण से कैसे विचार करना चाहिए और जो विचार किया वो सच है, अच्छे है या बुरे, यानी आत्मात्म विवेक होता है। श्रवणे ज्ञान प्रबळे, अपना ज्ञान प्रबल होने जाता है। जैसे चौदह प्रकार से हम लोग अपना निर्गुण निराकार परमात्मा को जान सकते हैं, चतुर्विधा जो है निरूपण। श्रवणे वस्तु निवळे साधकासे, हमारे वस्तु निवळे, वस्तु यानी क्या? तत्, वो तत्व, परमात्मा तत्व, वो साधक को शांतता से समझ में आता है और उसी में वो एकरूप रहने का प्रयास करता है। फिर साधक यानी जो साधना कर रहा है भगवत प्राप्ति के लिए, नवविधा भक्ति से कैसे भी कर सकते हैं, आपको पता है। श्रवणे सद्बुद्धि लागे, श्रवणे विवेक जागे, श्रवणे मन है मागे भगवंतासी। श्रवण से सद्बुद्धि आने लगती है, अपना विवेक जागृत होता है। श्रवण से मन भगवान के पीछे ही भागता है, भगवान के पीछे नहीं उधर वो भगवान और मैं जा रहा हूँ तो ये तो देह है, देह भगवान के प्रति नहीं जाता है। अपने अंदर का जीव है परमात्मा से एकरूप होने के लिए वो हरदम भागता है। अपने अंदर ही सारा प्रवास है, बाहर कुछ भी नहीं है। अंदर में ये पूरा प्रवास जो है आत्मज्ञान का पूरे अंदर में ही है। मन बुद्धि में के अंदर ही सारा सब चल रहा है। अपने जीव के, जीव को शिव से एकरूप करने का बस यही एक प्रवास है। श्रवणे कुसंग टूटे, क्लियर है। श्रवणे काम वोटे, श्रवणे धोखा हटे, ये एक सरा। कुसंग टूट जाता है श्रवण से, अपना इच्छा आकांक्षाएं टूट जाती है और जो धोखा होने वाला रहता है वो टूट जाता है। कि जैसे हमें पता है कि अगर कुसंग में रहे तो गड़बड़ होने वाली है, तो इसलिए हम अच्छे संगत में आ जाते हैं। वो सारी जो बुराई है जिंदगी से वो निकल जाती है धीरे धीरे। श्रवणे मोह नासे, क्लियर, मोह नष्ट हो जाता है श्रवण से। श्रवण स्फूर्ति प्रकाश है, हमको स्फूर्ति आती है और हम लोग अच्छे कविताएं, अच्छी अच्छी चीज़ें करने लगते हैं, अच्छे कर्म मार्ग में रहते हैं, अच्छे लोगों के साथ आने लगते हैं, अच्छे विचार आते हैं, अच्छी चीज़ें पढ़ते हैं, अच्छी चीज़ें देखते हैं। श्रवण सद्वस्तु भासे निश्चयात्मक, श्रवण से सद्वस्तु हमें निश्चयात्मक दिखने लगती है। भास से पहले अपने को भास होता है, हमने को लगता है कि भगवान है, हाँ जब भी मुझे लग रहा था भगवान है, लेकिन बाद में पता चलता है कि हर हर क्षण हर घड़ी भगवान है ही है, निश्चयात्मक। श्रवणे होए उत्तम गति, श्रवणे आतुड़े शांति, श्रवणे पाहिजे निवृत्ति अचल पद। उत्तम गति को जाते हैं श्रवण से और शांति में हम लोग रहने लगते हैं। और निवृत्ति और अचल पद, जो आपको बताया ना वो ध्रुव ने कहा था कि मुझे अढ़ल पद चाहिए, कि ये राजा के सिंहासन से उठा के उठा के आ, वो आ, उठा के फेंक रही मुझे वो मम्मी, तो उत्तानपाद राजा के गोद में मैं बैठ रहा हूँ, मेरे तो पिताजी है वो, फिर भी वो उठा के फेंक रही, नहीं मुझे अढ़ल पद चाहिए। ठीक है, तो फिर वो उनको अढ़ल पद मिला वो, कि वो ध्रुव के प्रति हमारी पृथ्वी ऐसे घूमते, ध्रुव तारा के प्रति घूमते रहती, वो एक ही जगह रहता है। ठीक है, अचल पद। तो वैसा ही हमारा मन भगवान से एक रूप हो जाता है, वहीं पर रहता है। कोई ऐसे उठा के पटक देंगे वगैरह कुछ भी होगा, हम हमारा यानी कई बार हम लोग गिरते हैं, हमको दर्द होता है, हमको आ, खाने को दे रहे हुए वगैरह, फिर भी अचल पद में रहते हैं हम लोग, भगवान से निश्चितता से एक रूप हो जाते हैं। ये कोई पद यानी कोई उपाधि नहीं है कि जैसे दसवीं पास हो गए, बारहवीं पास हो गए, इंजीनियरिंग हो गया या डॉक्टर हो गया या ये हो गया या डॉक्टरेट हो गया, ये हो गया, ऐसा नहीं। अचल पद वो पद है, वो उपाधि है, वो उसके भी परे हमें जाना है, लेकिन उसके पहले वो सारे स्टेप्स तो चढ़िए, है कि नहीं। और कई बार ऐसे होते हैं कि ये सारे भगवान से अगर हम लोग डायरेक्ट सुनते तो डायरेक्ट ये सारी स्टेप्स की उपाधि की जरूरत ही नहीं पड़ती, डायरेक्ट भगवान से कांटेक्ट, डायरेक्ट भगवान से एक रूप, अचल पद। श्रवणा ऐसे सार नाही, श्रवणे घडे सर्व काही, भव नदीचा प्रवाह तरुण पाव श्रवणे। कि श्रवण जैसे सार हमें सुनते जब सार कोई बताता है तत्वमसि, तू ही भगवान है, तू पहले समझ ले, छत्तीस साल अड़तालीस साल तक साधना कर, कैसे तू ये भगवान है, और बाद में फिर बात कर, उसके पहले मत कर। ठीक है, तो समझ लीजिए एक बार। श्रवण घड़े सर्व काही, श्रवण से सारा कुछ शुद्ध हो जाता है।
और जब शुद्ध जीव रहा तो शुद्ध मन रहा तो हमने को सामने में सारे शुद्ध लोग ही दिखते हैं, ठीक है ना। इसका मतलब कोई भी आके हम उनको फंसाएगा नहीं। कोई ऐसे वो आप जादू के प्रयोग देखिए कि देखिए अगर सामने के अगर पेंसिल है और ऐसा ठक करके ऐसे चुपचाप रख देता है, फिर ऐसे देखो कहाँ गई, तो ये जो इस प्रकार से जो होता है उससे हम लोग ठगते नहीं है। इसका कहने का मतलब ये है इनका। भवनदीचा प्रवाहित तरुण पाव श्रवण, कि भवनदी के हम परे चले जाते हैं और श्रवण से जैसे डायरेक्ट भगवान से एक रूप हो गए, खत्म, कुछ भी नहीं बचा ना फिर। श्रवण भजनाचा आरंभ, श्रवण सर्वी सर्वारंभ, श्रवण हे स्वयं सर्व काय। सारे भजन का आरंभ श्रवण ही रहता है। श्रवण हम लोग, हम लोग राम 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 सीताराम सीताराम कैसे कर सकते? फॉर एग्जाम्पल किसी से सुना है तभी ना। हर चीज़ हम लोग पहले श्रवण से होते हैं। स्कूल में भी जाओ वहाँ पे सीखना पड़ता है, श्रवण से सुनना पड़ता है। कभी कभी ऑडियो विजुअल से होता है, कभी कभी कुछ जैसे अगर किसी को आ, समझ में नहीं आता है तो या सुनाई नहीं देता या कोई दिखता नहीं, तो उनको फिर अगर अपने ऐसे जो करके बोलते हैं कुछ न कुछ तरीके से जो हमारा कम्युनिकेशन हो सके, उसको जो कम्युनिकेशन करने वाला वहाँ से जो सुनने वाला उसको कुछ न कुछ करके वो समझता ही है। कभी कभी टेलीपैथी से होता है कि इधर की इधर जो कहना है वो उस व्यक्ति को समझ जाता है। कई बार ऐसे हुआ है, आपने देखा होगा, ठीक है, होते रहता है ऐसा तो पूरा क्या है, ये इस भगवान तो कुछ भी कर सकते हैं, इतना तो याद रखना। <clears throat> ठीक है। प्रवृत्ति अथवा निवृत्ति श्रवण विना न घडे प्राप्ति, हे तो सकळांस प्रचिती प्रत्यक्ष है। प्रवृत्ति रहो या निवृत्ति रहो, निवृत्ति यानी ऐसा नहीं रिटायर हो गए उसको निवृत्ति नहीं कहते, अपने मन की विचार समझना उसको निवृत्ति कहते हैं। सो प्रवृत्ति यानी अच्छे काम करने की प्रवृत्ति, मैं अच्छा करूंगा, ऐसा करूंगा, मैं ऐसा करूंगा, मैं एक करोड़ राम नाम लेके रहूंगा, ठीक है। कोई बोलता है, हम लोग दूसरे मार्ग का सोचते नहीं है कि कोई बोलेगा कि मैं ऐसा बोलूंगा ऐसा, वो उसके मार्ग का नहीं, हम लोग इस मार्ग का सोचते फिलहाल, ठीक है, वो करो, ठीक है बाबा करो, लेकिन याद रखना कि वो भगवान, भगवान ने शक्ति दी, उसी कारण हम एक करोड़ राम नाम करेंगे, ठीक है क्या। कई बार फिर पता चलता है कि एक, एक व्यक्ति को आठ आठ दस दस साल लगते हैं एक करोड़ राम नाम लेने के लिए, क्योंकि वो दिन में एक, एक घंटा तीन घंटा ही करेगा, फिर इतना करेगा वगैरह। उसको बाद में पता चलता कि यार ये तो एक आध साल में भी एक, एक महीना दो महीने में भी एक करोड़ राम नाम लेने वाले लोग हैं। उनकी, उनकी, उनकी प्रैक्टिस रहती है, स्पीड रहती है, कंसंट्रेशन रहता है। ऐसे भी हो सकता है। तो प्रवृत्ति कि मैं राम नाम लूंगा, निवृत्ति राम नाम ले, ले चुका हूँ अभी मैं, मुझे अभी शांति से बैठने का है, ठीक है, निवृत्ति। श्रवणे न घड़े प्राप्ति, श्रवण के बिना एक प्राप्ति नहीं हो सकती। ये तो सकळांस प्रचिति प्रत्यक्ष है, सबको ये पता है कि सदगुरु से सुनने के बाद या माता जी से कुछ अच्छा, अगर माता है छोटे बच्चे को ऐसे या उसको जैसे कुछ खिला रही है, ठीक है, तो ऐसे नम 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 करके खाता है, तो वैसे ही किसी से सुनने के बाद, चाहे बच्चा रहो चाहे बड़े रहो, किसी बड़े व्यक्ति से सुनते नहीं तब तक को पता नहीं चलता है, ठीक है। ये सबको प्रचिति है और ये प्रत्यक्ष है कि ये घड़ी हुई घटी हुई घटना है, बहुत लोगों ने देखा होगा। आपको तो कितने सारे हमारे तो इतने साधु, इतने संत, इतने सारी चीज़ें चलती रहती कि कोई भी अच्छे से अच्छा उदाहरण दे सकता है। उदाहरण की तो कमी नहीं हमारे यहाँ। ऐकल्या विण कळेना हे ठाऊके आहे जना, या कारणे मूळ येत प्रयत्ना श्रवणाधी, कि सुनने बगैर समझता नहीं है और अच्छे प्रयास से अच्छे व्यक्ति से श्रवण करना बहुत आवश्यक रहता है। यहाँ तक उन्होंने कहा कि अगर आप श्रवण नहीं करोगे, खुद के राम नाम को अंदर नहीं सुनेंगे या अच्छे ग्रंथ नहीं पढ़ेंगे या अच्छे साधु से आप श्रवण नहीं करोगे तो आपका परमार्थ कंप्लीट हो ही नहीं सकता। इसीलिए सदगुरु का महत्व है, इसीलिए श्रवण का भी महत्व है। जे जन्मी ऐकले ची नाही तेथे पडिजे संदेह, म्हणून या दुजे काही साम्यता न घडे। कि जन्मात कभी कभी जन्म में सुना ही नहीं तो इसलिए संदेह में आ जाते हैं, इसलिए साम्यता नहीं आती मन में। आपको पता है कि कई लोग ऐसे रहते हैं कि एक भलते जगह वो जॉब करते रहते हैं जहाँ पे अच्छा नाम की चीज़ें नहीं रहती, वो सुनेंगे तो सुनेंगे कहाँ से, ऐसा उन्होंने पूछा था। अभी तो इंटरनेट आ गया तो फिर हम करेंगे क्या, ऐसे वो यानी क्या कहूँ मैं आपको, यानी जैसे कोई मजदूरी करने वाले रहे या कोई ऐसे विचित्र जॉब में रहते हैं, और ये बहुत होता है कि अभी क्या बताऊँ, अभी यूनाइटेड नेशंस में जो पीस कीपिंग फोर्सेस रहते हैं वो उनको भी जाके लड़ाई करनी पड़ती कभी कभी, जा रहे शांति के लिए लेकिन उनको भी लड़ाई करनी पड़ती। कैसे देखो आप, यानी अभी क्या बोले, सब विचित्र सारी चीज़ें चलती रहती हर जगह। तो उस समय हम किससे श्रवण करेंगे? अभी तो इंटरनेट आ गया, फिर उस समय फिर हमारे स्वामी जी कहते कि खुद का सुनो ना, कौन है आपके पास हरदम, आप खुद ही तो खुद के पास, तो खुद का श्रवण कीजिए, खुद ही बातें कीजिए कि भगवान वाह क्या तेरी दुनिया है, यहाँ पे बुराई तो मैं देख रहा हूँ लेकिन मुझे जन्म दिया आपने भारत में, कितना अच्छा देश है।
ऐसा एक ही देश है जहाँ पे इतने सारे मंदिर और ये सारी चीज़ें हैं, मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे, हर कोई। यहाँ पे तो लोग भगवान को मानते नहीं, यहाँ पे और भारत में तो हर कोई भगवान के प्रति ही समर्पित है। ये ऐसे कैसे, ये कैसे विचित्र भूमि है <laughs> सब लोग कहते हैं। यहाँ यानी यहाँ तक बोला है कि हट, देर इज नो गॉड, यानी और why are you praying God, ऐसे यानी कोई मिलिट्री वाले रहते हैं कि बिजनेस वाले रहते हैं, उनका ये हो चुका है, वाद विवाद हो चुका है। फिर वो बोले कि ओके ठीक है, आप ठीक है, मैं ठीक हूँ, और फिर वो चले गए थे। ऐसे घटी हुई घटना है सारी, ठीक है। इसलिए अच्छा अगर श्रवण करने को मिलता है तो सुनिए, नहीं मिल रहा है तो खुद ही राम नाम लीजिए और एकांत में राम नाम लेते बैठिए। क्या करेंगे, अभी भगवान ने बताया इसलिए बता रहा हूँ, अदरवाइज क्या आप बताइए। अगर मैंने कितना ही बताया, यानी आप मैं नहीं इसको बोल रहे आशीष नाम के कोई व्यक्ति को, किसी ने भी अपने माता ने पिता ने या किसी ने कितना भी बताया तो भी उसका वो ग्रहण करने की शक्ति चाहिए ना, उसकी वो उपरति चाहिए ना। और जब उपरति होती है वो एक क्षण में पलट सकता है सब कुछ, है कि नहीं। इसलिए या कारण मूल प्रयत्न श्रवण, इसलिए बहुत प्रयास के साथ अच्छा श्रवण कीजिए। ऐसा ये प्रयत्न जो शब्द है उसके प्रति ये सारी चीज़ें बताएं। जे जन्मी ऐकले ची नाही, जे पडिजे संदेह म्हणून या दुजे काही साम्यता न घडे, ठीक है, यह भी हमने देखा। बहुत साधने पाहता श्रवणास न घडे साम्यता, श्रवण श्रवणे में तत्वता कार्य न चले। बहुत सारे साधन हैं, लेकिन श्रवण से तत्वतः हम लोग एकरूप होते हैं और बिना श्रवण के हम लोग अच्छे मार्ग पे नहीं आ सकते, इतना वो बोल रहे हैं। न देखता दिनकर पड़े अवघा अंधकार, श्रवणीय प्रकार तैसा। कि अगर दिनकर यानी सूरज नहीं रहा तो अंधकार हो जाता है, वैसे ही ज्ञान का सूरज, ज्ञान का प्रकाश श्रवण से ही होता है, ऐसा उनको कहने का है। कैसे नवविधा भक्ति, कैसे चतुर चतुर्विधा मुक्ति, कैसे सहाय आहे सहज स्थिति, हे श्रवणीय न कळे। कि नवविधा भक्ति आपको कैसे पता चलती है, चतुर्विधा मुक्ति सायुज्यता साई वो सारी पता है आपको, सायुज्य मुक्ति कैसे मिलती है, तो सहज स्थिति कैसे हो सकती है, तो श्रवण से समझता है। और क्या होता है, कभी कभी ये सारा बिना सुन के कोई साधनारत रहता है तो उसको पता चलता है अं-, अंदर ही अंदर, वो जो अंदर ही अंदर जो अपना श्रवण होते रहता है, भगवान से एकरूपता होते रहते है, उसको भी ये श्रवण कह रहे हैं, उसको निधिध्यास भी कहते हैं, ठीक है। न कळे षडकर्माचरण, न कळे कैसे पुरस्चरण, न कळे कैसे उपासना विधियुक्त। लास्ट टाइम षटकर्म हमने देखे थे कि षटकर्म जो अष्टविधा जो योग मार्ग है, अष्टांग योग है, उसमें गलती से मैं अष्टविधा भक्ति कहने वाला, नवविधा भक्ति है वो। तो जो कर्म है नेति वगैरह जो है थे, उससे अच्छा षटकर्म क्या हो सकते हैं? अच्छा काम, अच्छा काम, अच्छा काम, कानों से, नाकों से, सारे बुद्धि से, हर जगह अच्छा काम, अच्छा काम, ये अर्थ में कहता हूँ, याद नहीं रहा तो भी चलता है। न कळे कैसे पुरश्चरण, न कळे कैसे उपासना विधियुक्त, कि पुरश्चरण कैसे करने का, उपासना कैसे करता, विधियुक्त कैसे करने का। अगर नहीं समझा तो क्या करेंगे? तो क्या हम अटके रहेंगे? वो अटके रहने के कारण कि ऐसा ही चाहिए, फिर ऐसा चाहिए, फिर ऐसा नहीं किया तो वो झगड़ा वगैरह जो रहता है, यहाँ तक झगड़ा होता है कि मेरे मार्ग से गए तो आपका आत्मज्ञान होगा, आपके सारे पुण्य फल हो जाएंगे, आप डेढ़ लाख रुपए वाला ये ये कीजिए, क्या वो कुछ कुछ बोलते हैं, अधिष्ठान कीजिए वगैरह वगैरह, और फिर आपका सब ठीक हो जाएगा। कोई बोलता कि नहीं ये मेरा तो आठ हज़ार रुपये का है, आप ये पूजा कर लीजिए। यहाँ तक झगड़े देखे, आपने भी देखे होंगे, ठीक है। सो उसके हमको उसकी ये सारे चीज़ों में पढ़ने का नहीं, क्योंकि at the end of the day अगर कोई झगड़ रहा है तो बिजनेस हो गया। फिर ये इसके बिजनेस के इसके बिजनेस में आ रहा है, ये रिलीजियस वॉर भी उसी के लिए रहते हैं ना, कि इसका चलना चाहिए, उसका नहीं चलना चाहिए, इसका चलना फिर उसका नहीं चलना है, फिर ये है, ये राजा, ये हमारा मुखिया है, वो ऐसा है। ठीक है बाबा, जय राम जी की बोलने का। यहाँ तक झगड़ा देखा है, यानी भरे रास्ते में देखा है कि हमारे महाराज आपके महाराज से बड़े। अरे यार दोनों महाराज तो झगड़ नहीं रहे, लेकिन आप ही झगड़ रहे हैं, ठीक है ना। तो ये उपासना पुरश्चरण ये जो है विधियुक्त है, ठीक है। आपकी विधि अलग है, हमारी अलग है, हमारी भाषा अलग है, तुम्हारी भाषा अलग है, ठीक है। आप अलग तरीके से पूजा करते हैं, हम अलग तरीके से पूजा करते हैं, ऐसे कहने का और चलने का, क्योंकि हर व्यक्ति का धर्म, हर व्यक्ति का विधि, हर विधि के, हर व्यक्ति की उपासना, हर व्यक्ति का पुरश्चरण अलग अलग हो सकता है। ये यहाँ पे उन्होंने कहा है कि एकोहम बहुश्याम, सो बहुश्याम का हर व्यक्ति का अलग ही मार्ग है ना, हर कोई भगवान से ऐसे भगवान से जुड़े हुए, लेकिन अगर अगणित ऐसे रेस को क्या बोलते किरण जो है, अगणित किरणों से, अगणित किरणों का अपना अपना ही एक अस्तित्व है, तो उसकी अपनी ही अलग साधना हो सकती है, विधियुक्त भी, ठीक है क्या। नाना व्रते नाना दाने नाना तपे नाना साधने नाना योग तीर्थाटने श्रवणे विण न कळती। इस सारे प्रकार के प्रकार के दान, व्रत, साधना, तपश्चरण, योग, ये सारी चीज़ें आपको श्रवण से ही समझ में आती है। और तीर्थाटन, बहुत जगह तीर्थाटन के लिए जाते हैं लोग, ये यहाँ पे जाओ फिर आपकी ये इच्छा पूरी होगी, किसने बताया इच्छा पूर्ति के लिए हम लोग जा रहे हैं, आप जस्ट भगवान को प्रणाम करके आते हैं, अगर आप चल रहे तो चलो, ठीक है। तीर्थाटन की भी एक ये रहता है, महत्व रहता है। जैसे आपने सुना होगा कि इस पूर्णिमा के दिन या इस अमावस्या के दिन गंगा में स्नान करो तो आपके आ, क्या आ, सारे जन्मों के पाप नष्ट नष्ट हो जाएंगे वगैरह वगैरह। तीर्थाटन इसलिए करते हैं लोग, ठीक है। तो कई लोग जो रहते हैं ठीक है, हाँ बच्चे आते ही रहते, चिंता मत करो, ठीक है। तो वो तीर्थाटन जो रहते हैं, हमारी ये इच्छा पूरा, वो, वो हम लोग सारी वो बातें कर रहे थे, ठीक है। तो ये श्रवण के कारण पता चलता है। फिर उसकी तरफ भागो, फिर उसका, फिर स्वामी जी कहते थे अच्छा तो क्या हुआ कि एक फैमिली थी, वो हरदम तीर्थाटन को जाती है। अच्छा इस बार कहाँ जाके? हम वैष्णो देवी जाके। अच्छा अच्छा अच्छा। फिर अभी कहाँ गए? अभी हम लोग रामेश्वरम गए थे, एकदम उत्तर एकदम दक्षिण रामेश्वरम में गए थे। अभी अरे हम सोमनाथ गए थे। अच्छा अच्छा अच्छा। बाद में फिर वो वहाँ पे गए थे। यानी क्या होता है कि <clears throat> इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। आप वहाँ पे तीर्थाटन को जा रहे हैं, किस लिए जा रहे हैं, ये इतना इम्पोर्टेंट याद रखना कि हम लोग आत्मज्ञान के लिए आए हैं, यहाँ पे मुक्ति मिलाने के आए हैं, के लिए आए हैं। हमारी ये इच्छा पूरी है, हमारी वो इच्छा पूरी, इच्छा पूरी है। या तो फिर हम लोग, आपको पता है, रिक्रिएशन मजा मारने के लिए भी जाते हैं लोग। केदारनाथ में लोग यानी केवल भगवत प्राप्ति के लिए या भगवत दर्शन के लिए नहीं जाते। क्या मजा है, हम लोग वो घोड़े पे बैठे, अरे यार घोड़े पे बैठे, फिर वो ऊपर लेके गया हमको, फिर बहुत सारे ये देखे वो देखे। अरे यार आप भक्ति के प्रति जा रहे हैं, भक्ति की शक्ति जानने के लिए गए हैं या मजा मारने के जा रहे हैं? ये देखिए, हम लोग हर चीज भगवान के प्रति समर्पित कर सकते हैं, लेकिन आप उसमें से अपने स्वार्थ का <clears throat> मजा लेने जाएंगे तो शायद भक्ति होगी या होगी नहीं होगी, यह पता नहीं हमें। तो ये तीर्थाटन जो रहता है उससे अगर आप योग जोड़ लेते हैं तभी आपको भगवत प्राप्ति होगी। लेकिन ये कब पता चलता है? श्रवणे विना न करती। नाना योग तीर्थाटन श्रवणे विना न करती। नाना योग रहते हैं, कितने प्रकार के योग रहते हैं। कोई लोग बोलते हैं कि योग मार्ग की, अरे कई मार्ग है उसमें। आपने अष्टांग योग सुना होगा, ऐसे कई योग है, क्या बताए आपको। यानी किसने बोला था फिर, फिर वो आपको तो पता है अद्भुत, और ये सारे जो चमत्कार चमत्कार उसके प्रति तो लोग भागते रहते हैं, ठीक है। वो अघोरी लोग हैं, फिर वो ऐसा करते वैसा, अरे करने दो नहीं यार, आप अपना कीजिए ना, आप अपने मार्ग से चलिए, लेकिन ये श्रवण विना न करती, ठीक है। कई बार लोगों को यानी इंटेलेक्चुअल जिम्नास्टिक जो बोलते हैं ना, स्वामी विवेकानंद कहते थे कि किसी के ऊपर भी बहुत चिकित्सा चिकित्सा करके ये बोला वो बोला ये बोला, ठीक है, लेकिन at the end of the day हमें भगवान के प्रति समर्पित रहना है, हमें योगी होना है, भक्त होना है, इतना याद रखने का। नाना विद्या पिंड ज्ञान आए वो देखो, नाना तत्वांचे शोधन, नाना कळा ब्रह्मज्ञान श्रवणी न करते। कि कितने प्रकार के विद्या है, पिंड का ज्ञान है, ठीक है, नाना यानी, अ, कितने जीवों का भी ज्ञान है, तत्वांच शोधन, हर तत्व का शोधन रहता है, ठीक है। नाना कला ब्रह्मा ज्ञान, बहुत प्रकार की कला, चौदह कला चौसठ विद्या रहती है, ब्रह्म ज्ञान रहता है। ये सारी चीज़ें ब्रह्म श्रवण के बिना नहीं कर समझ सकती है। और ये जानना भी ज़्यादा आवश्यक नहीं, अपनी साधना करना बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। जितना आवश्यक है उतना भी कर सकते हैं, इसको कुछ अंत नहीं है। ये भी सच है, ये भी सच है, ये भी सच है, हर मार्ग सच हो सकते हैं, कई बार ऐसा भी हो सकता है, लेकिन वो अगर सत प्रवृत्ति से, सदमार्ग से भगवान के प्रति रहा तो कोई भी उठाएगा और राक्षसी मार्ग पे जाएगा, वो हम लोग सोच नहीं रहे, हम लोग पॉजिटिव डायरेक्शन के ही सोच रहे हैं, इतना याद रखना। ये श्रवण के बिना नहीं समझ सकता। अठारह भार वनस्पति, इतनी सारी प्र-, वनस्पति प्रकार की जो है वो भी रहती है। एका जड़े प्रवृत्ति एका रसे उत्पत्ति सकल जीवन से, हर चीज़ का एक पानी मिलने के बाद, एक रस होने के बाद, मिलने के बाद उनका पालन पोषण होता है और इतनी सारी उगती रहती है। फिर वो भी जिंदा रहती है, मर जाती है, उसकी नेक्स्ट जनरेशन आती है, नेक्स्ट जनरेशन आती रहती है और चलती रहती है दुनिया। और स-, सारे जीवों को जो शक्ति कहाँ से मिलती है? परमात्मा से मिलती है, ऐसा इनको कहना है। सकल जीवा एक पृथ्वी, सकल जीवा एक रवि, सकल जीवा वर्तते एक वायु। सारे पृथ्वी तत्वों के लिए, जीवों के लिए एक सूरज है, एक पृथ्वी माता है, ठीक है। वायु और पंचमहाभूत भी उनके प्रति है, समर्पित है, और वो भी उनके लिए समर्पित है। ऐसा वायु कहता नहीं है कि नहीं आशीष को मैं ऑक्सीजन दूंगा और वो आपको नहीं देगा, ऐसा नहीं रहता। हर किसी को <laughs> वायु मिलता है, हर किसी के ऊपर भगवान की कृपा रहती है। सकळ जीवा एक पैस, जयास बोली जे आकाश, सकळ जीवांचा वास एका परब्रह्मे। हर जीवों के लिए ऐसा आकाश दिया है पृथ्वी के ऊपर का, वैसे हर जीवों को एक ही परमात्मा है। कितना मस्त। ऐसा सकळ जीवांस मिळून सारे एकची साधन, ते हे जाण श्रवण प्राणी मात्रांसी। इसीलिए ऐसा श्रवण करना चाहिए सारे प्राणी मात्रों ने, आ, मात्रा <clears throat> सारे प्राणियों ने, ठीक है। नाना देश ना भाषा मत है, कितने सारे देश है, कितने सारे मत है, कितने सारे भाषा है, भूमंडल असंख्यात है, सर्वांश श्रवणा परते साधन चिन्ह है। सबके सब लोगों को श्रवण एक ही सबसे बढ़िया साधन है, जिसके कारण हम लोग भगवान के प्रति समर्पित होके भगवान से एक रूप हो सकते, योगी हो सकते, भक्त हो सकते। एक सेकंड पान बोलता हूँ। श्रवण घड़े उपरति, श्रवण से उपरति आती है। हम लोग ढलान पे जाके हम लोग फिसल नहीं जाते, उपरति होती है। और आपको पता है उपरति होने के लिए प्रयास करना पड़ता है। बद्धा से मुमुक्ष होती है, बद्ध से हम लोग मुमुक्ष हो जाते। बद्ध यानी हट भगवान वगैरह कुछ भी नहीं है, मुमुक्ष यानी हाँ भगवान है, अभी मुझे उसकी प्राप्ति करनी है, मुमुक्षु। मुमुक्षा से साधक होती, फिर वो अपने साधना में रत रहता है, भगवान नाम संकीर्तन करता है, ज्ञान के प्रति ध्यान करता है सब कुछ, और नियम से चलो, नित्य नियम से करने लगता है वो। ठीक है, वैसे देखा जाए तो ये 24 घंटे के साधन है, लेकिन स्वामी जी कहते हैं, हमारे सदगुरु और बहुत सारे सदगुरु कहते हैं कि पहले 10 मिनट से शुरुआत करो, फिर 15 मिनट, 20 मिनट, फिर 180 मिनट, ठीक है, ऐसे ऊपर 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 उसको कोई अंत ही नहीं है। लेकिन स्वामी जी ये भी कहते थे कि अगर आप 90 मिनट तक बैठते हैं, उसके हमें पूरे रात को सोते समय और रात को सोने के बाद भी वो साधना अपने मन में, कान में, दिमाग में घूमते रहनी चाहिए कि अच्छा काम ही करना चाहिए। उसके प्रकाश में साधना का भी प्रकाश रहता है, वही आत्मज्ञान का भी प्रकाश रहता है। वही साधका से होती सिद्ध, वो साधक के जो है सिद्ध हो जाते हैं। सिद्ध का मतलब वो जो है चमत्कार करने वाले जो रहते हैं उसको सिद्धि नहीं कहते। सिद्ध है भगवान के प्रति समर्पित एक रूप होना। अंगी बाणाता प्रबोध है तो आहे प्रसिद्ध सकळास ठाव है कि सबको पता चलता है कि ये आदमी प्रबुद्ध हो, हो गया। हर कोई बुद्ध हो सकता है, हर कोई राम हो सकता है, हर कोई कृष्ण से समर्पित एक रूप हो सकता है, हर कोई परमात्मा से एक रूप हो सकता है, हर कोई अल्लाह से एक रूप हो सकता है, हर कोई, हर कोई यहोवा से एक रूप हो सकता है, हर कोई एक ओंकार से एक रूप हो सकता है। ठीक है, क्या हो सकता है हर कोई। ठाईचे खळ चांडाळा तेची होती पुण्यसेवा, ऐसा गुण तत्काळ श्रवणाचा। हाँ, सभी देखा गया, <clears throat> समर्थ रामदास सभी उदाहरण दे रहे हैं कि जो बुरे प्रवृत्ति के लोग हैं, खल यानी जिसको क्या बोलते हैं सिनेमा में विलन कहते हैं, वो सारे हीरो मार्ग पे आ सकते हैं, पुण्यशील हो सकते हैं, और उनके बुरे गुण जाके सद्गुण उनमें आ सकते हैं श्रवण से। अच्छे लोगों का श्रवण करना चाहिए, बुरे लोगों का, राक्षसी प्रवृत्ति बढ़ाने वालों का अगर आप श्रवण करेंगे तो हाँ ऐसा करेंगे, ठीक है ठीक है, फिर उनके लिए फिर वो डार्क मार्केट वगैरह हमने बताया ना, उनके लिए तो खुला है, जिसके पास आज 250 करोड़ हो जाके एटम बम ही खरीद सकता है, वैसे उल्टी चीज़ें भी सुन सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा आइडिया रहना चाहिए कि ऐसा है करके, फिर लोग हमें डुबा नहीं सकते, हमको उल्लू नहीं बना सकते। एक बार ऐसे हुआ है नहीं, गोंदवलेकर महाराज थे, आ, आपको मैंने उनका उदाहरण बताया कि उनके यहाँ पे जमीन जायदाद की लड़ाई चल रही थी, भावबंद की, आपको पता है ना कि अगर उनके यहाँ पे एक पिताजी थे, उनके चार पुत्र है, उनके अगर चार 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 पुत्र है, सोलह हो गए। एक उदाहरण दे रहा हूँ। तो इनको एक छोटा सा हिस्सा चाहिए था। हम तेरे को तो मंदिर बनाने के लिए चाहिए, तू तो साधु है, तेरे को जरूरत क्या, इस तरीके से बात करते थे साधु लोगों से। क्योंकि क्या हो जाता है, बहुत दिन उनके साथ रहने के बाद तू क्या है, तेरे को समझता नहीं क्या वगैरह ऐसे बातें करते, उनको पता ही नहीं चलता क्योंकि साधु होना या सन्यासी होना या आत्मज्ञानी होना ये पूरा अंदर का मामला रहता है, मन के अंदर का, वो बाहर दिखता नहीं कई बार। तो हर रोज जो साथ रहते उनको पता ही नहीं चलता कभी कभी। कभी कभी यानी स्वामी जी के यहाँ अमेरिका से लोग आते थे। आपके पास आपको बताऊँ कि हमारे यहाँ बहुत सारे साधु सन्यासियों के पास अमेरिका से लोग आते थे, यूरोप से आते थे, जापान से, चाइना से लोग आते थे, लेकिन उनके बाजू में रहने वाला था ये काय का साधु है, ऐसे बोलने वाले लोग रहते थे। आपको पता होगा ना वो, जैसे ज्ञानेश्वर महाराज को कम शिष्य थे, लेकिन चांददेव चमत्कार बताते उस जैसे बाघ के ऊपर बैठ के आते तो उनको लाखों करोड़ों शिष्य रहते थे। समझ में आ रहा है ना, क्योंकि चमत्कार को नमस्कार, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें समझ में आना चाहिए, कहाँ से कहाँ चले जाते देखिए। इसीलिए अच्छे लोगों का सुनने का, अच्छे लोगों के संगत में रहने का, और अगर एक दूसरे गलत मार्ग में रहते तो एक दूसरे को खींच के अच्छे मार्ग पे लाना चाहिए, ये भी वो कह रहे हैं। ऐसा गुण तत्काल पलटना चाहिए और श्रवण से हो सकता है। जैसे वो एक लड़का ने क्या हमने देखे थे, वो बाद में अच्छे मार्ग में आ गए थे। वो एक था वो खेलने गया और एक था वो प्रवचन सुनने गया। तो इसको लगा कि मैं खेलने को गया तो अच्छा लगता था, और खेलने को गया उसको लगा कि मैं प्रवचन को गया तो अच्छा लगता। फिर जो खेलने गया तो उसको असली श्रवण या उसको असली भगवान की यानी चाहत रही और इसको असली खेल की। तो फिर दोनों ने आके बात की तो बोले कि नहीं, इसका मतलब है आपको खेल में मज़ा नहीं आया ना, मेरे को यहाँ पे, इसका मतलब कि हम पूरे समर्पित नहीं है। फिर दोनों समर्पित हो गए, अच्छे हो गए। फिर आगे जाके उसके वो आगे की कहानी भी सुननी चाहिए। वहाँ पे वो कहानी छोड़ के हमने किस उसको ये बुरा और ये अच्छा ऐसे समझना नहीं चाहिए। जैसे ज्ञानेश्वर महाराज के बारे में बताया था कि उनको खाने नहीं दिया था, वो जो चाटी तो जो थे वो आगे जाके फिर नामदेव महाराज जी के विश्वा खेचर जो थे उनके सदगुरु हो गए थे। उनको पता चला कि ये हमारी बुराई है। इतना भी लेकिन किसी का परीक्षा नहीं लेनी चाहिए कि वो यानी हमसे टूट जाए, ठीक है। जो दुर्बुद्धि दुरात्मा तोची होय पुण्यात्मा अगाध श्रवणाचा महिमा बोले नावाचे। बस वही उदाहरण, जो दुर्बुद्धि थे वो दुरात्मा थे, वो अच्छे मार्ग में आके पुण्यात्मा बन जाते हैं। ये श्रवण का महिमा है।
तीर्था व्रतांची फलश्रुती पुढे होणार सांगती, तैसे नव्हे हातीच्या हाती सप्रचित श्रवण। कि तीर्थों की फलश्रुति जो रहती है, हर व्रत की फलश्रुति रहती है। तो ऐसा करेगा तो तेरे को लक्ष्मी मिल जाएगी। लक्ष्मी का मतलब क्या है? आत्मज्ञान। नहीं, लेकिन पैसा मिलना चाहिए, खत्म। ठीक है, वो फलश्रुति रहती है। तो फिर उसके पीछे भागे तो उसको तो अंत नहीं है, है कि नहीं। पुढे होणार सांगती तैसे नव्हे हातीच्या हाती सप्रचित श्रवण। अपने हाथ में श्रवण से परमात्मा अपने हाथ में ऐसे दे रहा है, ऐसे हम देख रहे हैं कि ये देखो ये परमात्मा अपने हाथ में रख के हम लोग जान सकते हैं। इतना श्रवण से हमें इतना क्लियरली परमात्मा दिख सकता है, उससे एक रूप हो सकते हैं। और ये अनुभव जो ठीक है लेना बहुत आवश्यक है, ऐसा वो कह रहे हैं। सप्रचित श्रवण, ऐसा प्रचिति लेके श्रवण कीजिए। नाना रोग नाना व्याधि तत्काळ तोडी जे औषधी तैसे आहे श्रवण सिद्धि अनुभव जाणती। कि नाना रोग और व्याधि का जो है उसकी हम लोग जब अगर कोई डॉक्टर की, की पढ़ाई कर रहा है तो उसको श्रवण से सुनना देता है, समझ में आता है और किताबें पढ़ने के बाद पता चलता है। फिर हम लोग एक गोली देने के बाद ठीक हो जाते हैं। तो ये अनुभव ही जानती। वैसे ही जो आत्मज्ञानी व्यक्ति रहते हैं और जो अच्छे साधक रहते हैं उनसे अगर हमने श्रवण किया तो उनके जैसे अनुभव हम लोग हो जाते हैं। श्रवणाचा विचार करे तरीच भाग्यश्री प्रब प्रगटे पळे मुख्य परमात्मा चाकळे स्वानुभवासी। श्रवण से हमारे विचार अच्छे होने लगते हैं, भाग्यश्री आने लगते हैं। भाग्यश्री का मतलब क्या है? श्री आने तो लक्ष्मी, भाग्यश्री आने क्या कि हमारे अंदर में वो जागृति होने लगती है भगवान के प्रति। मुख्य परमात्मा है यह स्व अनुभव से पता चलता है। नहीं कोई भी उठता है कि ये आप पढ़ लीजिए, आप देखिए मैं यहाँ पे लिख के देता हूँ आपको स्टैम्प पेपर के सौ करोड़ ऐसे तो कम से कम ये होंगे कि आप ये कीजिए आपको ये मिलेगा। ऐसे निश्चित है हर भाषा में दुनिया के ऐसे वीडियोस होंगे, यूट्यूब पे जाके देखिए आप। हमें कुछ प्राप्त करने के लिए नहीं करना, हमें भगवत प्राप्ति के लिए सारी चीज़ें करने की, ऐसा यहाँ पे कहा गया है, मैं नहीं कह रहा हूँ, यहाँ पे लिखा है। भाग्यश्री प्रगटे पड़े मुख्य परमात्मा चाके स्वानुभवासी। श्री यानी लक्ष्मी यानी भगवत प्राप्ति, ये भगवान का ऐश्वर्य है। मानव मनुष्य निर्माण नहीं कर सकता परमात्मा, परमात्मा मनुष्य को निर्माण कर सकता है। या नाव जाणावे मनन अर्था लागी सावधान निजध्यासे समाधान होत असे। इसी को श्रवण और मनन कहते हैं, इसी को मनन कहते हैं। श्रवण के बाद मनन होता है कि अच्छा ऐसा बताया गया क्या, अच्छा त्रिच समाधान निवड़े, उसी के बाद में समाधान होता है और हमारे सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाते हैं। अकस्मात अकस्मात अंतरे हुए निस्संदेहता, फिर आप निस्संदेह हो जाते हैं। निस्संदेह हो जाते हैं यानी कि आपके अंदर में संदेह नहीं रहता परमात्मा के प्रति, वो वैसे ही रहता है।
संदेह जन्माचे मूळ ते श्रवणे होय निर्मूळ, पुढे सहजची प्रांजळ समाधान। पूरे जन्मों का जो लख चौरासी पहरे सुंदर नरतनु पाया, तो ये सारे जन्मों का जो मूल है कि देहबुद्धि से चिटक के रहना, उससे हम लोग समाधान पाते, हमको उसमें मुक्ति मिलते, सारे बंधन टूट जाते और फिर भगवान के प्रति समर्पित हो जाते हैं, उससे एकरूप हो जाते हैं, उसके पैरों में हम लोग चिपक जाते हैं। इसका मतलब क्या है, उससे भगवान के प्रति हमने ऐसे किया, हमारा पूरा उसके प्रति समर्पित हो गया। समर्पित होने के बाद हमारा पूरा जीव भगवान से प्रति एक रूप हो जाता है, खत्म। उसी को जड़ले पाई कहते हैं। मुमुक्ष अथवा साधक सिद्ध, फिर हमारा परमात्मा से सब कुछ हो गया तो हम योगी भक्त हो जाते हैं, उससे हम लोग टूट नहीं सकते। फिर मुमुक्ष साधक अथवा सिद्ध, लेकिन वैसा होने के बाद भी आप चाहे मुमुक्ष रहो यानी भगवत प्राप्ति की तरफ जा रहे हैं, या साधक आप कुछ साधना कर रहे हैं, अथवा सिद्ध आप भगवत प्राप्ति पा चुके हैं, फिर भी श्रवणे विना अबद्ध श्रवणे मने शुद्ध चित्त होते हैं। फिर भी अच्छे अच्छे साधु सन्यासी लोग भी क्यों श्रवण करते हैं? क्योंकि उससे हम लोग नित्य मुक्त रह सकते हैं, नित्य मुक्तता आ जाती है। ठीक है, इसके कारण हमारा मन शुद्ध होता है, चित्त वृत्ति भी वृत्ति मन भी शुद्ध होता है, अंदर का चित्त रहता है वो भी शुद्ध रहता है, और हम नित्य भगवान के प्रति एकरूप रहते हैं। जेथे नाही नित्य श्रवण ते जाणावे विलक्षण, तेथे साधके एक क्षण क्रमू नये सर्वथा। जहाँ पे नित्य श्रवण नहीं होता है, साधना नहीं होते, वहाँ पे एक क्षण भी रहना नहीं चाहिए और उन लोगों के साथ नहीं रहना चाहिए, उन जैसे आचरण भी नहीं करना चाहिए, क्रम यानी कर्म रहने होना चाहिए। जेथे नाही श्रवण स्वार्थ तेथे कैचा हो परमार्थ, मागे केले तितुके व्यर्थ श्रवणे विना होय। कि अगर भगवान का श्रवण नहीं करते हैं, ठीक है, तो परमार्थ के मार्ग से हम लोग कभी-कभी विचलित हो सकते हैं। तो इसलिए हरदम श्रवण करना चाहिए। यानी जैसे श्रवण कुछ भी हो सकता है, भगवान नाम संकीर्तन हो सकता है, प्रवचन हो सकता है, अच्छी अच्छी चीज़ें सुन रहे जो आप, उसको श्रवण कहते हैं, जिससे अपनी आचरण अच्छा हो सके। 24 घंटे हम लोग भगवान के प्रति समर्पित रह सकते हैं। तस्मात् श्रवण करावे, साधन मनी धरावे, नित्य में तरावे संसार सागरी। इसलिए श्रवण करना चाहिए, साधन मन में रहना चाहिए कि जैसे हम कैसे 24 घंटों एक रूप रहना चाहिए, यही साधन रहता है। नित्य निमित्त रहे। और अगर 24 घंटा नहीं कर सके तो कुछ जैसे कुछ 10 मिनट 15 मिनट करके फिर वैसे ही रखने का, अरे अपना मन नीचे आ रहा है अभी, फिर से प्रार्थना करने की, फिर से ऊपर रखने का, इस तरीके से लोग फिर एक रूप हो जाते हैं, भगवान से एक रूप, योगी बन के, भक्त बन के। ठीक है, ये श्रवणे बिना नहीं होए, ये, ये श्रवण के बिना नहीं हो सकता। और क्या होता है कि कई बार श्रवण नहीं किया तो पीछा जो, पीछे जो क्या वो पूरा मिट जाता है, हम बुरे मार्ग पे भी जा सकते हैं। इसलिए श्रवण रखना, इसलिए साधन करना बहुत आवश्यक है। नित्य साधना, जिंदगी, अभी वो साधना शुरू है हमारे जिंदगी भर, चौबीसों घंटा जो चल रहे वो जिंदगी भर रहेगी।
ठीक है क्या? अभी जैसे हमारा, जैसे आपको पता है ना कि जैसे बच्चे रहते फिर बड़े हो जाते हैं, फिर फिर से आ, कई बार ऐसे होता है कि बूढ़ा आदमी भी बच्चे जैसे हो जाते हैं, उसको वो उतनी सारी हालचाल नहीं, मन उनका रहता है स्ट्रांग, बुद्धि कई बार आ, नहीं रह सकती या रहते रह भी सकती है। अच्छी बुद्धि वाले बहुत बड़े बड़े लोग देखे मैंने, नब्बे तिरानवे साल के। मेरे नाना जी तो वो तीन तीन चार चार मील चल के आते थे हमारे घर में <laughs> नाइन्टी थ्री और तिरानवे साल के थे। तो वो भी हो सकता है। अगर नहीं रही फिर भी हम लोग साधनारत रहना चाहिए, ठीक है। तो नहीं तो क्या होता है कि हमारा जन्म व्यर्थ जा सकता है। तस्मात् श्रवण करावे, साधन मनी धरावे, नित्य में तरावे संसार सागरी। श्रवण किया तो हम लोग संसार सागर के तरे चले जाते हैं और नित्य नियम त्यौहार यानी हर समय ऐसे तरंगते रहना चाहिए, भगवान से एक रूप ही रहना चाहिए। फिर लोग तो कहते हैं अरे तू पहचानता कि नहीं, कल तो बोल रहा था तू योगी हो गया करके, तो उनको मजा उड़ाने दीजिए, उनको उसमें मजा आती है। हमारी असली मजा तो अंदर है, भगवान के प्रति एक रूप रहना, अखंड आनंद में रहना, योगी होना, मुक्त रहना, ठीक है, इतना याद रखना। सेवेलीचे सेवावे अन्न, घेतलेचे घ्यावे जीवन, तैसे श्रवण मनन केलेचे करावे। जैसे हम अन्न खाते हैं, जैसे ही हम लोग जीवन जी रहे हैं, वैसे ही श्रवण और मनन भी करना चाहिए। राम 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 सीताराम सीताराम कोई कहते हैं, कोई राम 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 कहते हैं, कोई श्री राम जय राम जय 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 कहते हैं, कोई श्री राम जय राम जय जय राम कहते हैं, कोई कोई जय श्री राम कहते हैं। कोई मैंने देखा है हर धर्म हर इसमें मैंने बहुत सारे लोग देखे हैं, उनका नामस्मरण हरदम चलते रहता है। ठीक है, श्रवण मनन हरदम करने का, मनन करने का तो अच्छे ओई के ऊपर, अच्छे इसके ऊपर करना चाहिए। श्रवणाचा अनादर आसे करी जो नर नर त्याचा है अपहार स्वहित विषयी। कि अनादर किया श्रवण का और आलस किया तो उसका स्वहित हो नहीं सकता, उसका अपहार हो सकता है। यानी उपकृत होना, उपकृत होना यानी कृतार्थ होना वगैरह वगैरह ऐसे नहीं होता वो, यानी अपने जैसे एग्जाल्टेशन ऑफ माइंड है तो ऊपर ऊपर वो अपनी साधना में नहीं जा सकता है, उसका स्वहित नहीं हो सकता है। आळसाचे संरक्षण परमार्थाची बुडवण या कारणे श्रवण केलेच पाहिजे। कि अगर खुद को सिद्ध समझ के हम लोग अगर श्रवण नहीं करते हैं तो आप आलस का संरक्षण कर रहे हैं तो उसमें परमार्थ डूब सकता है। इसीलिए श्रवण करना, नित्य ध्यान नाम करना, सदगुरु ने बताया हुई साधना करना बहुत आवश्यक है।
आता श्रवण कसे करावे, कोण्या पंथास पाहावे, पुढील समास आघवे सांगितलं। अभी श्रवण कैसे करना चाहिए, कैसे और साधना करना चाहिए, और ऐसे कैसे ऊपर जाना चाहिए, उसके भी परे कैसे जाना चाहिए, ये अगले समास में बताया हुआ है। इति श्री दासबोधे गुरु शिष्य संवादे श्रवण निरूपण नाम समास आठवां। ठीक है, तो आखिर में उन्होंने कहा है समर्थ रामदास ने कि श्रवण मनन निधिध्यास करके भगवान से एकरूप होकर योगी भक्त बन के जिंदगी जीनी चाहिए। हर घड़ी हर क्षण भगवान को समर्पित रह के सारे कर्म करके सम-, भगवान को समर्पित रहना चाहिए। चलो हम ऐसे जिंदगी जीने का प्रयास करते हैं। धन्यवाद।